Hello friends, welcome the tutor Mantra training. इस कोर्स के अंतर्गत हम आपको सबसे पहले बताएंगे कोर्स का कंटेंट, प्रैक्टिकल कंटेंट क्या-क्या है। इस कोर्स के अंतर्गत आप सीखेंगे wedding video editing workflow. Workflow क्या होता है, किस प्रकार एडिट किया जाता है, कि फुटेज को कैसे इंजेस्ट किया जाता है, इंपोर्ट किया जाता है, कन्वर्ट किया जाता है, रफ कट कैसे लगाया जाता है और एडिटिंग किस प्रकार की जाती है। इसके अलावा हम आपके सॉफ्टवेयर के इंटरफेस के बारे में आपको पूरा जानकारी देंगे कि उसको किस प्रकार हम लोग यूज करते हैं। इस कोर्स के अंतर्गत आप सीखेंगे system setting and project setting के बारे में। मीडिया जो आपने शूटेड मटेरियल है उसको आपने प्रोजेक्ट में किस प्रकार इंपोर्ट करेंगे, कैप्चर किस प्रकार करेंगे, कन्वर्ट किस प्रकार करेंगे, इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे शूट की गई फुटेज के रफ कट कैसे करते हैं, उनकी सीक्वेंस को कैसे मेंटेन किया जाता है। और शादी के अंतर्गत बहुत सारे फंक्शन होते हैं, उन फंक्शन के सीक्वेंस को किस प्रकार मेंटेन किया जाता है और उनको ध्यान में रखना चाहिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल, अहम रोल होता है आपको music selection and song selection का। म्यूजिक सिलेक्शन करते समय आपको music selection according to condition, her function के लिए अलग से म्यूजिक सिलेक्शन होता है, अलग से सॉन्ग होते हैं, उनको ध्यान में रखना पड़ता है, उन्हीं के हिसाब से आपको म्यूजिक सेलेक्ट करना पड़ता है। इसके बारे में भी जानकारी मिलेगी। जिस की शादी हो रही है उसके रिलीजन, उसके धर्म, उसके लोकेशंस के बारे में जानकारी होना अति आवश्यक है। या पंजाबी है, हिंदू है, मुस्लिम है, जैन है, नॉर्थ इंडियन है, साउथ इंडिया का है, जिधर का भी है उसके बारे में आप उससे संबंधित ही आपको म्यूजिक सेलेक्ट करना पड़ता है, सॉन्ग सेलेक्ट करना पड़ता है, उसी के अनुसार आपको ट्रीटमेंट देना होता है। इसके अलावा हम आपको इस कोर्स के अंतर्गत फंक्शंस के हाईलाइट, पूरे वेडिंग हाईलाइट के बारे में बताएंगे। फंक्शन की हाईलाइट किस प्रकार बनाएंगे, सेरेमनी मोन्टाज किस प्रकार बनाया जाएगा, यदि आपके स्टिल क्लोजअप्स हैं, स्टिल का मोन्टाज किस प्रकार बनेगा। इसके अलावा आपको सेरेमनी में वेडिंग के साथ साथ यदि आप इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो आपको किसी का बर्थडे, बर्थडे वीडियो का एडिटिंग किस प्रकार करते हैं इसके बारे में जानकारी मिलेगी। रिलीजियस फंक्शन यदि आप एडिट कर रहे हैं उसको किस प्रकार एडिट करना है, उसमें किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। हाईलाइट यानी क्या होता है कि किसी एक पूरे मैरिज के या किसी फंक्शन के एक मोन्टाज टाइप का बनता है, उसको हम लोग हाईलाइट बोलते हैं। उस हाईलाइट में आप transitions, graphics, background musics, filters और, और बहुत सारी की फ्रेमिंग टेक्निक्स का प्रयोग करते हैं, स्टिल का यूज़ करते हैं, ग्राफिक्स का यूज़ करते हैं, बॉर्डर का यूज़ करते हैं। इन सारे चीज़ बना करके हम लोग हाईलाइट बनाते हैं, जिससे कि आपके पूरे दो घंटे या तीन घंटे की वीडियो फुटेज में से आप पाँच मिनट या सात मिनट का एक हाईलाइट बनाते हैं, जिसमें सारे मेन मेन फंक्शंस को हम लोग शो करने की कोशिश करते हैं, उसे हम लोग हाईलाइट बोलते हैं।
एडिटिंग फुटेज यानी शूट की गई वीडियो फुटेज को रफ कट कैसे करते हैं, उसकी सीक्वेंसिंग सेटिंग किस प्रकार किया जाता है, सीक्वेंस को कैसे बिल्डअप किया जाता है। Pre build graphics, pre build graphics transitions और रोलेज का प्रयोग कब, कहां और कैसे किया जाता है। वीडियो एडिटिंग में सुपर इम्पोज टेक्निक्स क्या है, उसको कैसे प्रयोग करते हैं, फ्रीज फ्रेम का प्रयोग किस प्रकार करेंगे, जिसके अंतर्गत हम लोग मास्किंग करना, कंपोजिटिंग मोड का प्रयोग करना आदि का किस प्रकार करते हैं, जिससे कि हमारा प्रेजेंटेशन और इन्हेंस हो जाती है। वीडियो एडिटिंग में सबसे ज़्यादा जो प्रयोग किया जाने वाला और इंट्रोडक्शन जो होता है उसे हम लोग बोलते हैं टाइटल्स। हम इस कोर्स में विशेष तौर से टाइटल्स पे ध्यान देते हैं कि टाइटल्स का निर्माण आप किस प्रकार करते हैं, उनका क्रिएशन किस प्रकार करते हैं, टाइटल्स के बारे में टेस्ट के कितने ऑप्शंस आपके सॉफ्टवेयर में अवेलेबल हैं, उसमें कलर फंक्शन कैसे यूज करता है, उसमें फॉन्ट कैसे यूज किया जाना चाहिए, कर्निंग क्या है और टेस्ट से संबंधित अन्य सारे ऑप्शंस के बारे में, ड्रॉप शेडो लगाना, बॉर्डर लगाना या डबल लेयर का प्रयोग करना, ग्रेडियंट कलर का प्रयोग करना, इंड क्रेडिट बनाना या स्टार्ट क्रेडिट बनाना, लोअर थर्ड का प्रयोग करना, थ्री डी टेक्स्ट का प्रयोग करना, प्रोफेशनल फॉन्ट्स का प्रयोग करना आदि के बारे में हम इस कोर्स में बताएंगे। आपके पास pre build animated and full motion graphics के बारे में Templates होते हैं, उनका प्रयोग हम किस प्रकार करेंगे। आजकल बाजार में बहुत सारे प्री बिल्ड प्रोजेक्ट्स भी उपलब्ध हैं, उनका प्रयोग हम किस प्रकार करते हैं और सॉफ्टवेयर में उपलब्ध transitions, filters and third party plugins का प्रयोग किस प्रकार करते हैं और उनका बेहतर उपयोग किस प्रकार किया जाता है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। इस सब के अतिरिक्त हम आपको वीडियो में colour correction, basic photo editing यानी यदि आपको कोई फोटो एडिटिंग है तो उसमें फोटोशॉप का प्रयोग कैसे करेंगे, फुल Motion Background आप स्वयं कैसे बनाएंगे और इसके साथ साथ रेंडर की विधियां, रेंडर के प्रकार, रेंडर के महत्व के बारे में आपको बताया जाएगा। और फाइनली हम आपको बताएंगे आप टाइमलाइन से कैसे आप प्रोजेक्ट को आउट लेंगे, मूवी एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, टेप पे आउट कैसे लेंगे, या वेब मीडिया के लिए यदि आपको कोई मूवी एक्सपोर्ट करना उसको कैसे एक्सपोर्ट किया जाएगा और इसके साथ साथ डाटा सीडी या DVD, वीडियो सीडी या DVD का निर्माण किस प्रकार किया जाता है इत्यादि के बारे में हम आपको इस कोर्स के अंतर्गत बताएंगे। Thank you for watching.